तो शाके इमान बोलाता जूट सबने शान से उस महफिल में हम इमान सत्चुप रहे तो सबने हमें ही मुझ्रिम समझें अब मैं अपनी शायरी शुरू करता हूँ तो पहला शेयर अर्ज है कि जलील किया जमाने में जलील किया जमाने में तुमने मुझे को बता कर दीवाना, इस जमाने ने भी की होती अगर मुझे से वफा तो कुछ कहते। इस जमाने ने भी की होती अगर मुझे से वफा तो कुछ कहते, सिलाए महबत तुम से मिला, ये जमाना लांचन लगाने लगा, अगर तुमने नहीं न दी होती इन लांचनों को हवा तो कुछ कहते हैं। सबने मुझे गुनेगार माना और मुझे ये बेखबर रखा, किसी कमभक्त ने किनाई होती मुझे मेरी खता तो कुछ कहते। चौथा शेर है, मेरे शेहर में, मेरे खुद के शेहर में, मेरे शेहर में मैंने अपनी कुछ अवाओं को उड़ते देखा हैं। अपने ही न बने होतों नवाओं के गवा तो कुछ कहते हैं। और यह आफ़ी शेर उन लोगों के लिए जिन्हें मुझ पर शक होता है। जो कही न कहीं मेरे चोली का इजाम लगाते हैं। कि मेरी कलम से उत्रे लफजों को जो तुम्हें एक नाटक सा बताते हो। मेरी कलम से उत्रे लफजों को जो तुम्हें एक नाटक सा बताते हो। कितनी शिद्ध से हर लफज लिखा मैंने होता तुम्हें पता तो कुछ कहते है। बहुत बश्च शुक्रिया। यह शायरी यही तो तो ती चंशेर और अर्स करना चाहूंगा। यहां पर कुछ भी सक्च नहीं है। दोस्ती आजकल दिखावे के काम आती है। एक मुखबत पे शरी ने लिखी है शायरी तो मैं भी कुछ मुखबत पे अर्ज करना चाहूँगा हम भी आश्की में पढ़े हैं कभी शायरी का सिलसला दो शुरूआ वो आश्की से ही हुआ कि तुम हो इस मौसम जैसी तुम हो इस मौसम जैसी मैं ठहरा कच्चा मकान तुम हो इस मौसम जैसी मैं ठहरा कच्चा मकान मिजास तुम्हारा बिगड़ता ज़र मैं जाता हूँ और एक जाते जाते एक सियासी शेरों सुनाना चाहता हूँ हमारे भाई ने कहा तकी सियासत पे कोई नहीं लिखता पर मैं लिखता हूँ थोड़ा बहुत कि नफरत के हैं काटे यहां फूल प्यार के खिलते नहीं कटपुतली से लोग हैं अब खुद से हिलते नहीं मैं ये कैसे मानलू कि पत्थर में भगवान मिलते हैं और हमें चैसे मानलू कि पत्थर में भगवान मिलते हैं जब इंसान को इंसान में इनसान मिलते नहीं हमें कै तो झाल झाल